कहते हैं कि मजा तो तब आता है जब दो बराबर के लोग आपस में भिड़ते हैं, गजब मजा आता है। जैसे India versus Pakistan, India versus Australia, बाकी टीम तो बस खेलती है। और दोस्तों कुछ पर्सनल कहानी Duleep Trophy में आपको देखने को मिलेगा Shubman gill और Ruturaj Gaikwad के बीच। हाँ, जब Shubman gill और Ruturaj Gaikwad के बीच कंपटीशन देखने को मिलेगा, असली मजा तो तब आएगा। इस बार मामला दोनों के लिए ही पर्सनल है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रही है। जिस तरह से Ruturaj Gaikwad को टीम से बाहर कर दिया गया है और Shubman gill को टीम का उपकप्तान बना दिया गया है, इन दोनों खिलाड़ियों के बीच जोरदार टक्कर चल रहा है। हालांकि दोनों ही खिलाड़ी बेहतरीन खिलाड़ी है। Ruturaj Gaikwad किसी एंगल से Shubman gill से कम नहीं है। Ruturaj Gaikwad का रिकॉर्ड भी अच्छा खासा है, लेकिन फिर भी Ruturaj Gaikwad इस समय टीम से बाहर है और Shubman gill टीम का उपकप्तान है। Duleep Trophy में हमें पता चल जाएगा कौन सा खिलाड़ी कितना बेहतर है, कहां का पानी कहां बहती है, Duleep Trophy में हमें पता चल जाएगा। जी हां, Duleep Trophy में ए टीम का कप्तान है Shubman gill और टीम सी का कप्तान है Ruturaj Gaikwad. Shubman gill को खेल के बताना पड़ेगा कि हम वाइस कप्तान की लायक है और Ruturaj Gaikwad को भी बताना पड़ेगा कि भाई हम इंडियन टीम का लायक है। Ruturaj Gaikwad को यह बताना पड़ेगा कि भाई Shubman gill, तुमको बनाने के लिए हमें हटाया गया था, लेकिन हम आपसे किसी एंगल से कम नहीं है। Ruturaj Gaikwad को यह बताना पड़ेगा कि मौका हमको भी मिलेगा तो हम भी काबिलियत दिखाएंगे। वैसे Ruturaj Gaikwad की फैंस ये कह रही है कि बड़ी तकलीफ होती है कि जब आप योग्य हो और आपको मौका नहीं दिया जाता है, लेकिन बीसीसीआई कह रही है कि भाई लड़ो आपस में, हम तो लड़ाना ही चाहते हैं, तुम दोनों आपस में लड़ाई करो, जो बेस्ट है उनको मौका दे देंगे। यही तो चाहिए हमको, यही तो चाहिए पूरा देश को। हम बाहर किसी से लड़े उससे पहले आपस में लड़ो और जो काबिल है, जो सामने निकल के आएगा, जो बेहतर होगा, उन्हें ही टीम इंडिया में मौका मिलेगा। और इसी तरह से ही टीम को सिलेक्ट करना चाहिए। जो खिलाड़ी बेहतर है, शानदार है, अच्छा खेलता है, उसी खिलाड़ी को ही टीम इंडिया में मौका मिलना चाहिए। और ऐसे लड़ो, ऐसे लड़ो कि बीसीसीआई का दिमाग खराब हो जाए, उनको ऐसा लगे कि किस खिलाड़ी को छोड़ के किस खिलाड़ी को टीम इंडिया में लिया जाए, क्योंकि सभी खिलाड़ी टैलेंटेड है। इंडियन क्रिकेट फैंस थोड़ा हैरान हुए थे जब उन्हें मालूम पड़ा था कि Virat kohli, Rohit Sharma, अश्विन और जसप्रीत बुमराह Duleep Trophy में नहीं खेलेंगे। इंडियन क्रिकेट फैंस थोड़ा मायूस हो गए थे, लगा कि थोड़ा मामला गड़बड़ा जाएगा, लगा कि इस बार Duleep Trophy में मजा नहीं आएगा, रोहित विराट आपस में लड़ाई करते तो मजा आता, लेकिन लगता है इस बार मजा नहीं आएगा। लेकिन आप सारा कहानी एक तरफ कर दीजिए, Duleep Trophy में भरपूर मजा आने वाला है। अब असली लड़ाई जो है ये होने वाला है इन दोनों के बीच, Ruturaj Gaikwad और Shubman gill.
एक ऐसा खिलाड़ी जिन्होंने महेंद्र सिंह धोनी से सीख कर आई है और एक ऐसा खिलाड़ी है जिन पर Gautam Gambhir का अटूट विश्वास है। और इन दोनों खिलाड़ियों के बीच Duleep Trophy में भरपूर लड़ाई होने वाला है। देखा जाएगा कौन जीतता है, Gautam Gambhir या फिर महेंद्र सिंह धोनी। कौन जीतता है देखा जाएगा, Shubman gill या फिर Ruturaj Gaikwad. जो भी जीते टीम इंडिया के लिए फायदा होना जरूरी है। मजा आने वाला है गुरु, कसम से बहुत मजा आने वाला है। केएल राहुल को कप्तान नहीं बनाया गया है, केएल राहुल खेल रही है। ऋषभ पंत को भी कप्तानी नहीं मिली है, कप्तानी दी गई है नए लड़कों को। कप्तान बनाया गया है Ruturaj Gaikwad को, कप्तान बनाया गया है Shubman gill को, कप्तान बनाया गया है ईश्वरन को, कप्तान बनाया गया है Shiyas Iyer को। ये चारों तो सिर्फ कप्तान है। जो टीम बनाया गया है उफ, भरपूर मजा आने वाला है। हालांकि टीम इंडिया की कई सारे सितारे Duleep Trophy में खेल रही है। जायसवाल, सरफराज खान, सूर्या कुमार यादव, रजत पाटीदार, ये सारे बड़े बड़े नाम हैं। फिलहाल कहानी ये है कि Duleep Trophy में ए टीम का कप्तान है Shubman gill, बी टीम सबसे मजबूत है जिसका कप्तान है ईश्वरन। लेकिन गुरु हमको जो मुकाबला देखना है वो ए और सी का मुकाबला है, Ruturaj Gaikwad और Shubman gill का मुकाबला है। इसमें भरपूर मजा आएगा गुरु। मतलब गुरु ए और सी टीम के बीच क्या जोरदार मुकाबला देखने को मिलेगा। जिम्बाब्वे के तौर पर Ruturaj Gaikwad ने शानदार प्रदर्शन किया था, बावजूद उनको टीम से बाहर कर दिया गया। बहुत लोग इस बात से खफा थे, लोग ये कह रहे थे कि Shubman gill की जगह Ruturaj Gaikwad को मौका देना चाहिए था। सामने आने वाले समय में बड़े बड़े टीमों के साथ टीम इंडिया की काफी सारे मैच है, लेकिन ये जो कंपटीशन है टीम ए और टीम सी में, ये बहुत बड़ा कंपटीशन है। हमें लगा कि एक बार आपको टीम बता दे, आप कमेंट करके बताएगा कौन सा टीम जीतेगा। हालांकि दोनों ही टीम तगड़ा है, लेकिन दोस्तों मुझे लगता है कि ए टीम को ज्यादा मजबूत बनाया गया है, सी टीम थोड़ा कमजोर है। टीम ए में है कप्तान खुद Shubman gill, मयंक अग्रवाल, Riyan parag जो कि बहुत बड़ा नाम है, ध्रुव जुरेल, केएल राहुल, तिलक वर्मा बहुत बड़े नाम है, शिवम दुबे, कुलदीप, आकाशदीप ये भी बड़े बड़े नाम है, प्रसिद्ध कृष्णा, खलील अहमद और आवेश खान, ये सारे अच्छे अच्छे खिलाड़ी है टीम ए में। हालांकि टीम सी में भी बहुत बढ़िया बढ़िया खिलाड़ी है, लेकिन ए से थोड़ा कमजोर। टीम सी में कप्तान खुद Ruturaj Gaikwad, साई सुदर्शन है, रजत पाटीदार, अभिषेक पुरेल, सूर्या कुमार यादव, ये कुछ बड़े बड़े नाम है टीम सी की। लेकिन इन दोनों टीमों की अगर कंपेयर किया जाए तो पेपरों में टीम ए आपको ज्यादा अच्छा नजर आएंगे। जो भी हो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय।